Hello students and parents, मैं हूं Maqsood Shaikh. Welcome to my channel. ये है E larning platform. आज हम बात करेंगे मैथ के chapter number one rational and irrational numbers के practice set 1.3 के बारे में, जिसमें हम सीखेंगे decimal representation of rational numbers, यानी Rational नंबर को किस तरह डेसिमल फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जाता है। If we use decimal fraction while dividing the numerator of a rational number by its denominator, we get the decimal representation of a rational number. जब हम Rational numbers के न्यूमरेटर को डिवाइड करते हैं उसके डिनोमिनेटर से, तो हमें मिलता है Rational numbers का डेसिमल रिप्रेजेंटेशन। डेसिमल फॉर्म दो टाइप के होते हैं, एक होता है टर्मिनेटिंग और दूसरा होता है non terminating. Terminating decimal form में रिमाइंडर में जीरो आता है, जहां डिवीजन का प्रोसेस एंड होता है। एग्जाम्पल सेवन अपॉन फोर का डेसिमल फॉर्म है one point seven five. Non terminating decimal दो टाइप के होते हैं, जहां रिमाइंडर रिपीटिंग या नॉन रिपीटिंग होते हैं। एग्जाम्पल सेवन अपॉन सिक्स का डेसिमल फॉर्म है one point one six six six, जहां डिजिट सिक्स रिपीट हो रहा है, रिकरिंग हो रहा है। इसे हम लिखेंगे एस वन पॉइंट वन सिक्स और सिक्स के ऊपर एक डॉट प्लेस करेंगे, जिससे पता चलेगा कि डिजिट सिक्स रिकरिंग है। दूसरा एग्जाम्पल है ट्वेंटी थ्री अपॉन नाइन्टी नाइन, इसका डेसिमल फॉर्म है zero point two three two three, जहां दो डिजिट टू और थ्री रिपीट हो रहे हैं, रिकरिंग हो रहे हैं। इसे हम लिखेंगे एस ज़ीरो पॉइंट टू थ्री और टू थ्री के ऊपर एक बार प्लेस करेंगे, जिससे पता चलेगा कि डिजिट टू थ्री रिकरिंग है, रिपीटिंग है। शुरू करते हैं practice set 1.3। Write the following rational numbers in decimal form. यहाँ हमें Rational numbers के डेसिमल फॉर्म लिखने हैं। फर्स्ट question है नाइन अपॉन थर्टी सेवन, इसे डिवाइड करेंगे। न्यूमरेटर नाइन है डिविडेंड और डिनोमिनेटर थर्टी सेवन है डिवाइजर। नॉर्मल डिवीजन में डिविडेंड बड़ा नंबर होता है और डिवाइजर छोटा होता है, लेकिन यहाँ पर डिविडेंड छोटा है और डिवाइजर बड़ा है। तो कुछ स्टेप्स हम यहाँ फॉलो करेंगे जिससे question में कब ज़ीरो लिखना है और कब डेसिमल पॉइंट लगाना है, ये कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएगा। रफ वर्किंग में थर्टी सेवन को कुछ नंबर से मल्टीप्लाई करके रखा हुआ है, जिससे डिवाइड करने में आसानी होगी। डिविडेंड है नाइन और डिवाइजर है थर्टी सेवन। थर्टी सेवन के टेबल में नाइन नहीं आएगा क्योंकि नाइन छोटा है थर्टी सेवन से। ऐसे कंडीशन में जहां डिविडेंड छोटा होता है तो हम ये स्टेप फॉलो करेंगे। थर्टी सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो से तो हमें मिलेगा ज़ीरो, जो नाइन से छोटा है। थर्टी सेवन ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, नाइन में से ज़ीरो को माइनस करेंगे तो मिलेगा नाइन। अब नाइन को आगे डिवाइड करने के लिए हमें नाइन के आगे ज़ीरो लगाना होगा, जिसके लिए हम question में डेसिमल पॉइंट लगाएंगे, जिसके बाद हम रिमाइंडर में ज़ीरो लगा सकते हैं। तो अब ये नाइन होगा नाइन्टी।
अब हमें चेक करना है कि 37 के टेबल में 90 आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे 37 के टेबल में 90 नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है 74। 37 टू ज़ा 74। 0 से 4 माइनस नहीं होगा तो बाजू के नंबर से 1 बोरो करेंगे, 9 हो जाएगा 8 और 0 बन जाएगा 10। 10 में से 4 को माइनस करेंगे तो मिलेगा 6, 8 में से 7 को माइनस करेंगे तो मिलेगा 1, नंबर मिला 16। आगे डिवाइड करने के लिए 16 के आगे लगाएंगे 0, तो अब ये 16 हो गया 160। अब हमें चेक करना है कि 37 के टेबल में 160 आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे, 37 के टेबल में 160 नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है 148। 37 फोर ज़ा 148। 0 से 8 माइनस नहीं होगा तो बाजू के नंबर से 1 बोरो करेंगे, 6 हो जाएगा 5 और 0 बन जाएगा 10। 10 में से 8 को माइनस करेंगे तो मिलेगा 2, 5 में से 4 को माइनस करेंगे तो मिलेगा 1, 1 में से 1 को माइनस करेंगे तो मिलेगा 0। नंबर मिला 12। आगे डिवाइड करने के लिए 12 के आगे लगाएंगे 0, तो अब ये 12 हो गया 120। अब हमें चेक करना है कि 37 के टेबल में 120 आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे, 37 के टेबल में 120 नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है 111। 37 थ्री ज़ा 111। 0 से 1 माइनस नहीं होगा तो बाजू के नंबर से 1 बोरो करेंगे, 2 हो जाएगा 1 और 0 बन जाएगा 10। 10 में से 1 को माइनस करेंगे तो मिलेगा 9, 1 में से 1 को माइनस करेंगे तो मिलेगा 0, 1 में से 1 को माइनस करेंगे तो मिलेगा 0। नंबर मिला 9। तो रिमाइंडर 9 इस डिवीजन में दोबारा आया है। इसका मतलब ये है कि यहाँ फिर से डिवीजन का रिपीटेशन होगा। तो यहाँ हमें डिवीजन को एंड करेंगे, क्वेश्चन 0.243 होगा हमारा आंसर। लिखेंगे नाइन अपॉन थर्टी सेवन का डेसिमल फॉर्म है 0.243। 243 का रिपीटेशन होगा, इसलिए 243 के ऊपर एक बार प्लेस करेंगे। अगर एक डिजिट रिपीट होता तो हम उसके ऊपर पॉइंट प्लेस करते। सेकंड क्वेश्चन है 18 अपॉन 42। ये फ्रैक्शन एक नंबर से डिवाइड हो सकता है तो इसे डिवाइड करके लाएंगे इसके रेड्यूसिंग फॉर्म में। फर्स्ट क्वेश्चन में फ्रैक्शन किसी एक नंबर से डिवाइड नहीं हो रहा था, यहाँ दोनों नंबर डिवाइड होंगे 2 से। 2 टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, टू नाइन ज़ा एटीन। दोनों नंबर डिवाइड होंगे 3 से। थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, थ्री थ्री ज़ा नाइन।
आगे ये डिवाइड नहीं होगा। फ्रैक्शन मिला थ्री अपॉन सेवन, इसे डिवाइड करेंगे। न्यूमरेटर थ्री है डिविडेंड और डिनोमिनेटर सेवन है डिवाइजर। यहाँ डिविडेंड छोटा है और डिवाइजर बड़ा है। प्रीवियस सम की तरह सेम स्टेप फॉलो करेंगे। रफ वर्किंग में सेवन के टेबल को लिख कर रखेंगे, जिससे डिवाइड करने में आसानी होगी। डिविडेंड है थ्री और डिवाइजर है सेवन। सेवन के टेबल में थ्री नहीं आएगा क्योंकि थ्री छोटा है सेवन से। ऐसे कंडीशन में जहां डिविडेंड छोटा होता है तो हम ये स्टेप फॉलो करेंगे। सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे जीरो से तो हमें मिलेगा जीरो, जो थ्री से छोटा है। सेवन जीरो ज़ा जीरो, थ्री में से जीरो को माइनस करेंगे तो मिलेगा थ्री। अब थ्री को आगे डिवाइड करने के लिए हमें थ्री के आगे जीरो लगाना होगा, जिसके लिए हम क्वेश्चन में डेसिमल पॉइंट लगाएंगे, जिसके बाद हम रिमाइंडर में जीरो लगा सकते हैं। तो अब ये थ्री हो गया थर्टी। अब हमें चेक करना है कि सेवन के टेबल में थर्टी आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे, सेवन के टेबल में थर्टी नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है ट्वेंटी एट। सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट। थर्टी में से ट्वेंटी एट को माइनस करेंगे तो मिलेगा टू। आगे डिवाइड करने के लिए टू के आगे लगाएंगे जीरो, तो अब ये टू हो गया ट्वेंटी। अब हमें चेक करना है कि सेवन के टेबल में ट्वेंटी आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे, सेवन के टेबल में ट्वेंटी नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है फोर्टीन। सेवन टू ज़ा फोर्टीन। ट्वेंटी में से फोर्टीन को माइनस करेंगे तो मिलेगा सिक्स। आगे डिवाइड करने के लिए सिक्स के आगे लगाएंगे जीरो, तो अब ये सिक्स हो गया सिक्सटी। अब हमें चेक करना है कि सेवन के टेबल में सिक्सटी आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे, सेवन के टेबल में सिक्सटी नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है फिफ्टी सिक्स। सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स। सिक्सटी में से फिफ्टी सिक्स को माइनस करेंगे तो मिलेगा फोर। आगे डिवाइड करने के लिए फोर के आगे लगाएंगे जीरो, तो अब ये फोर हो गया फोर्टी। अब हमें चेक करना है कि सेवन के टेबल में फोर्टी आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे, सेवन के टेबल में फोर्टी नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है थर्टी फाइव। सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव। फोर्टी में से थर्टी फाइव को माइनस करेंगे तो मिलेगा फाइव। आगे डिवाइड करने के लिए फाइव के आगे लगाएंगे जीरो, तो अब ये फाइव हो गया फिफ्टी। अब हमें चेक करना है कि सेवन के टेबल में फिफ्टी आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे, सेवन के टेबल में फिफ्टी नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है फोर्टी नाइन। सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन। फिफ्टी में से फोर्टी नाइन को माइनस करेंगे तो मिलेगा वन। आगे डिवाइड करने के लिए वन के आगे लगाएंगे ज़ीरो, तो अब ये वन हो गया टेन। अब हमें चेक करना है कि सेवन के टेबल में टेन आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे, सेवन के टेबल में टेन नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है सेवन। सेवन वन ज़ा सेवन। टेन में से सेवन को माइनस करेंगे तो मिलेगा थ्री।
तो रिमाइंडर थ्री इस डिवीजन में दोबारा आया है, इसका मतलब यह है कि फिर से डिवीजन का रिपीटेशन होगा। तो यहाँ हम डिवीजन को एंड करेंगे। Question 0.428571 होगा हमारा आंसर। लिखेंगे 18 अपॉन फोर्टी टू या 3 अपॉन सेवन का डेसिमल फॉर्म है 0.428571। 428571 का रिपीटेशन होगा, इसलिए 428571 के ऊपर एक बार प्लेस करेंगे।
थर्ड question है नाइन अपॉन फोर्टीन, इसे डिवाइड करेंगे। न्यूमरेटर नाइन है डिविडेंड और डिनोमिनेटर फोर्टीन है डिवाइजर। यहाँ डिविडेंड छोटा है और डिवाइजर बड़ा है। प्रीवियस सम की तरह सेम स्टेप फॉलो करेंगे। रफ वर्किंग में 14 के टेबल को लिख कर रखेंगे, जिससे डिवाइड करने में आसानी होगी। 14 के टेबल में 9 नहीं आएगा क्योंकि 9 छोटा है 14 से। ऐसे कंडीशन में जहां डिविडेंड छोटा होता है तो हम ये स्टेप फॉलो करेंगे। 14 को मल्टीप्लाई करेंगे 0 से तो हमें मिलेगा 0, जो 9 से छोटा है। 14 0 ज़ा 0, 9 में से 0 को माइनस करेंगे तो मिलेगा 9। अब 9 को आगे डिवाइड करने के लिए हमें 9 के आगे 0 लगाना होगा, जिसके लिए हम क्वेश्चन में डेसिमल पॉइंट लगाएंगे, जिसके बाद हम रिमाइंडर में 0 लगा सकते हैं। तो अब ये 9 हो गया 90। अब हमें चेक करना है कि 14 के टेबल में 90 आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे, 14 के टेबल में 90 नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है 84। 14 सिक्स 84, 90 में से 84 को माइनस करेंगे तो मिलेगा 6। आगे डिवाइड करने के लिए 6 के आगे लगाएंगे 0, तो अब ये 6 हो गया 60। अब हमें चेक करना है कि 14 के टेबल में 60 आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे, 14 के टेबल में 60 नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है 56। 14 फोर ज़ा 56, 60 में से 56 को माइनस करेंगे तो मिलेगा 4। आगे डिवाइड करने के लिए 4 के आगे लगाएंगे 0, तो अब ये 4 हो गया 40। अब हमें चेक करना है कि 14 के टेबल में 40 आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे, 14 के टेबल में 40 नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है 28। 14 टू ज़ा 28, 0 से 8 माइनस नहीं होगा तो बाजू के नंबर से 1 बोरो करेंगे, 4 हो जाएगा 3 और 0 बन जाएगा 10। 10 में से 8 को माइनस करेंगे तो मिलेगा 2, 3 में से 2 को माइनस करेंगे तो मिलेगा 1, नंबर मिला 12। आगे डिवाइड करने के लिए 12 के आगे लगाएंगे 0, तो अब ये 12 हो गया 120। अब हमें चेक करना है कि 14 के टेबल में 120 आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे, 14 के टेबल में 120 नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है 112। 14 एट ज़ा 112, 0 से 2 माइनस नहीं होगा तो बाजू के नंबर से 1 बोरो करेंगे, 2 हो जाएगा 1 और 0 बन जाएगा 10। 10 में से 2 को माइनस करेंगे तो मिलेगा 8, 1 में से 1 को माइनस करेंगे तो मिलेगा 0, 1 में से 1 को माइनस करेंगे तो मिलेगा 0, नंबर मिला 8। आगे डिवाइड करने के लिए 8 के आगे लगाएंगे 0, तो अब ये 8 हो गया 80।
अब हमें चेक करना है कि 14 के टेबल में 80 आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे 14 के टेबल में 80 नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है 70। 14 फाइव ज़ा 70, 0 में से 0 माइनस करेंगे तो मिलेगा 0, 8 में से 7 को माइनस करेंगे तो मिलेगा 1, नंबर मिला 10। आगे डिवाइड करने के लिए 10 के आगे लगाएंगे 0, तो अब ये 10 हो गया 100। अब हमें चेक करना है कि 14 के टेबल में 100 आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे 14 के टेबल में 100 नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है 98। 14 सेवन ज़ा 98, 100 में से 98 को माइनस करेंगे तो मिलेगा 2। आगे डिवाइड करने के लिए 2 के आगे लगाएंगे 0, तो अब ये 2 हो गया 20। अब हमें चेक करना है कि 14 के टेबल में 20 आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे 14 के टेबल में 20 नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है 14। 14 वन ज़ा 14, 20 में से 14 को माइनस करेंगे तो मिलेगा 6। तो रिमाइंडर 6 इस डिवीजन में दोबारा आया है, इसका मतलब यह है कि यहाँ फिर से डिवीजन का रिपीटेशन होगा। तो यहाँ हम डिवीजन को एंड करेंगे। question 0.6428571 होगा हमारा आंसर। लिखेंगे नाइन अपॉन फोर्टीन का डेसिमल फॉर्म है 0.6428571। 428571 का रिपीटेशन होगा, इसलिए 42857 के ऊपर एक बार प्लेस करेंगे। फोर्थ क्वेश्चन है minus one hundred and three upon five, इसे डिवाइड करेंगे। Numerator minus one hundred and three है डिविडेंड और डिनोमिनेटर फाइव है डिवाइजर। माइनस की साइन को निकाल कर डिवाइड करेंगे। यहाँ डिविडेंड बड़ा है डिवाइजर से तो नॉर्मल डिवीजन करेंगे। रफ वर्किंग में फाइव के टेबल को लिख कर रखेंगे जिससे डिवाइड करने में आसानी होगी। डिविडेंड है 103 और डिवाइजर है 5। 5 के टेबल में 10 आता है, फाइव टू ज़ा टेन, टेन में से 10 को माइनस करेंगे तो मिलेगा 0। डिविडेंड का 3 नीचे उतारेंगे तो नंबर मिला 3। अब डिविडेंड छोटा है और डिवाइजर बड़ा है। प्रीवियस सम की तरह सेम स्टेप फॉलो करेंगे। 5 के टेबल में 3 नहीं आएगा क्योंकि 3 छोटा है 5 से। ऐसे कंडीशन में जहां डिविडेंड छोटा होता है तो हम ये स्टेप फॉलो करेंगे। 5 को मल्टीप्लाई करेंगे 0 से तो हमें मिलेगा 0 जो 3 से छोटा है। फाइव जीरो ज़ा जीरो, थ्री से 0 को माइनस करेंगे तो मिलेगा 3। अब 3 को आगे डिवाइड करने के लिए हमें 3 के आगे 0 लगाना होगा, जिसके लिए हम क्वेश्चन में डेसिमल पॉइंट लगाएंगे, जिसके बाद हम रिमाइंडर में 0 लगा सकते हैं। तो अब ये 3 हो गया 30। अब हमें चेक करना है कि 5 के टेबल में 30 आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे, 5 के टेबल में 30 आता है, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, थर्टी में से 30 को माइनस करेंगे तो मिलेगा 0। यहाँ डिवीजन एंड हो जाएगा। क्वेश्चन 20.6 होगा हमारा आंसर। लिखेंगे 103 अपॉन फाइव का डेसिमल फॉर्म है 20.6। अब क्वेश्चन में माइनस की साइन लगाएंगे तो हमें आंसर भी माइनस में मिलेगा। देयरफॉर माइनस one hundred and three upon five का डेसिमल फॉर्म है माइनस ट्वेंटी पॉइंट सिक्स।
फिफ्थ question है माइनस इलेवन अपॉन थर्टीन, इसे डिवाइड करेंगे, न्यूमरेटर माइनस इलेवन है डिविडेंड और डिनोमिनेटर थर्टीन है डिवाइजर। माइनस के साइन को निकाल कर डिवाइड करेंगे, यहाँ डिविडेंड छोटा है और डिवाइजर बड़ा है। रफ वर्किंग में थर्टीन के टेबल को लिख कर रखेंगे जिससे डिवाइड करने में आसानी होगी। थर्टीन के टेबल में इलेवन नहीं आएगा क्योंकि इलेवन छोटा है थर्टीन से। ऐसे कंडीशन में जहाँ डिविडेंड छोटा होता है तो हम ये स्टेप फॉलो करेंगे। थर्टीन को मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो से तो हमें मिलेगा ज़ीरो, जो इलेवन से छोटा है। थर्टीन ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, इलेवन में से ज़ीरो को माइनस करेंगे तो मिलेगा इलेवन। अब इलेवन को आगे डिवाइड करने के लिए हमें इलेवन के आगे ज़ीरो लगाना होगा, जिसके लिए हम question में डेसिमल पॉइंट लगाएंगे, जिसके बाद हम रिमाइंडर में ज़ीरो लगा सकते हैं। तो अब ये इलेवन हो गया वन हंड्रेड एंड टेन। अब हमें चेक करना है कि थर्टीन के टेबल में वन हंड्रेड एंड टेन आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे, थर्टीन के टेबल में वन हंड्रेड एंड टेन नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है वन हंड्रेड एंड फोर। थर्टीन एट ज़ा वन हंड्रेड एंड फोर। वन हंड्रेड एंड टेन में से वन हंड्रेड एंड फोर को माइनस करेंगे, ज़ीरो से फोर माइनस नहीं होगा तो बाजू के नंबर से वन बोरो करेंगे, वन हो जाएगा ज़ीरो और ज़ीरो बन जाएगा टेन। टेन में से फोर को माइनस करेंगे तो मिलेगा सिक्स, ज़ीरो में से ज़ीरो को माइनस करेंगे तो मिलेगा ज़ीरो, वन में से वन को माइनस करेंगे तो मिलेगा ज़ीरो। नंबर मिला सिक्स। आगे डिवाइड करने के लिए सिक्स के आगे लगाएंगे ज़ीरो, तो अब ये सिक्स हो गया सिक्सटी। अब हमें चेक करना है कि थर्टीन के टेबल में सिक्सटी आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे, थर्टीन के टेबल में सिक्सटी नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है फिफ्टी टू। थर्टीन फोर ज़ा फिफ्टी टू, सिक्सटी में से फिफ्टी टू को माइनस करेंगे तो मिलेगा एट। आगे डिवाइड करने के लिए एट के आगे लगाएंगे ज़ीरो, तो अब ये एट हो गया एट्टी। अब हमें चेक करना है कि थर्टीन के टेबल में एट्टी आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे, थर्टीन के टेबल में एट्टी नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है सेवेंटी एट। थर्टीन सिक्स ज़ा सेवेंटी एट, एट्टी में से सेवेंटी एट को माइनस करेंगे तो मिलेगा टू। आगे डिवाइड करने के लिए टू के आगे लगाएंगे ज़ीरो, तो अब ये टू हो गया ट्वेंटी। अब हमें चेक करना है कि थर्टीन के टेबल में ट्वेंटी आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे, थर्टीन के टेबल में ट्वेंटी नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है थर्टीन। थर्टीन वन ज़ा थर्टीन, ट्वेंटी में से थर्टीन को माइनस करेंगे तो मिलेगा सेवन। आगे डिवाइड करने के लिए सेवन के आगे लगाएंगे ज़ीरो, तो अब ये सेवन हो गया सेवेंटी। अब हमें चेक करना है कि थर्टीन के टेबल में सेवेंटी आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे, थर्टीन के टेबल में सेवेंटी नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है सिक्सटी फाइव। थर्टीन फाइव ज़ा सिक्सटी फाइव, सेवेंटी में से सिक्सटी फाइव को माइनस करेंगे तो मिलेगा फाइव। आगे डिवाइड करने के लिए फाइव के आगे लगाएंगे ज़ीरो, तो अब ये फाइव हो गया फिफ्टी। अब हमें चेक करना है कि थर्टीन के टेबल में फिफ्टी आता है या नहीं, या उससे छोटा नंबर क्या आता है। रफ वर्किंग में चेक करेंगे, थर्टीन के टेबल में फिफ्टी नहीं आता है, लेकिन उससे छोटा नंबर आता है थर्टी नाइन। थर्टीन थ्री ज़ा थर्टी नाइन,
ज़ीरो से नाइन माइनस नहीं होगा तो बाजू के नंबर से वन बोरो करेंगे। फाइव हो जाएगा फोर और ज़ीरो बन जाएगा टेन। टेन में से नाइन को माइनस करेंगे तो मिलेगा वन। फोर में से थ्री को माइनस करेंगे तो मिलेगा वन। नंबर मिला इलेवन। तो रिमाइंडर इलेवन इस डिवीजन में दोबारा आया है। इसका मतलब ये है कि यहाँ फिर से डिवीजन का रिपीटेशन होगा। तो यहाँ हम डिवीजन को एंड करेंगे। Question 0.846153 होगा हमारा आंसर। क्वेश्चन में माइनस था इसलिए आंसर को भी माइनस में लिखेंगे। माइनस इलेवन अपॉन थर्टीन का डेसिमल फॉर्म है minus zero point eight four six one five three. Eight four six one five three का रिपीटेशन होगा इसलिए eight four six one five three के ऊपर एक बार प्लेस करेंगे। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही bell icon को प्रेस कीजिए जिससे आपको वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे।